नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका हमारी चैनल बिहारी नॉन्स्टॉप नियूज में तो चलिए बिहार की दस प्रमुक बड़ी खबरों को जानते हैं चात्रों के बंद में सिर्फ नेता नजर आये सुसिल मोदी के मास्टर स्ट्रोक ने फेल कर दी विफक्षी दलों की प्लानिंग फ्लाफ हो गया बिहार बंद आरारबे अंटीबीसी परिक्षा को लेकर बिहार में जिस तरीके से चात्रों का आक्रोस भड़का था उससे सत्ता में बैठे निताओं के होस उड़ ही गये थे तीन दिनों तक बिहार से लेकर उत्तर प्रदेश में भारे उत्पात मचाने के बाद चात्रों ने सुक्रवार को बिहार बंद करने का एलान किया था चात्रों के आक्रोज को मुराने के लिए विफक्ची पार्टिया तयार थी लेकिन गुरुवार की साम सुसील मोधी के मास्टर स्टोक ने सारी प्लानिंग ही हवा निकाल दी सुकुरुवार का बिहार बंद विफक्ची पार्टियों का फ्लॉप सो ही नजर आया दरसल सुकुरुवार के बिहार बंद से पहले की रात यानि की गुरुवार की रात सुसील मोधी ने विडियो संदेश जारी किया मोधी ने काया कि आज ही उनकी रेल मंत्री अस्मीनी वैसनाव से लंबी बात हुई रेल मंत्री ने काया कि RRB NTPC परिक्चा को लिकर वे बड़ा फैसला लेंगे एक बद एक चात्र की नीती लागू होगी साढ़े तीन लाख नए चात्रों का रिजल्ट निकलेगा और RRB के दो परिक्चाओं की जगह सिर्फ एक परिक्चा ही होगी रेल्वे मंत्री ने कहा है कि उन्होंने कमेटी बनाई है उसकी रिपोर्ट आते ही इसका अपचारिक एलान कर दिया जाएगा सुसील मोदी ने कहा है कि इस मामले में सारा दोस रेल्वे बोड का है जिसने सरकार से लेकर चात्रों तक में गलत फैमे पैदा कर दी है उन्होंने चात्रों पर हुए मुकदमे को वापस लेने को कहा है सुसील मोदी के एलान के बाद प्रकट हुए खांसर देर रात यूटूब पर प्रकट हुए खांसर ने चात्रों से सीधे सीधे कहा कि आपकी सारे बाते मान ली गई है अब किसी अंदोलन और बंद के फेरे में मत पढ़िये आपके नाम पर कोई और उत्पात मचायेगा और चात्र बदनाम होंगे खान सर ने चात्रों से कहा कि पढ़ाई पर ध्यान दे और किसी सूरत में अब अंदोलन में सामिल नहीं हो तरसल खान सर चात्रों की जिन मांगों के पुरा होने की बात कर रहे थे वह सुसिल मोदी के हवाले से ही सामने आई थी बिहार में अब सरकारी सिक्षक ढूणेंगे सराब सराब बंदी में बुरी तरफ फेल हुई सरकार ने जारी किया आदेश बिहार में नितीज सरकार ने पुरे सुबे की पुलीस को सराब रुणने के काम में लगा रखा है उसके अलावा मदनिसेद और उत्पाद विवाग का लंबा चोड़ा दस्ता सराब रोकने के लिए लगा है लेकिन सरकार की सारी कवायाद फेल है लिहाजा अब सरकारी स्कूल के सिक्षकों के साथ सेवक और ताले में मरकज के सेवकों को सराब ढूने के काम में लगाने का आदेश जारी किया गया है बिहार सरकार के सिक्षा विवाग ने राजबर के सरकारी इसकुलों के लिए ये आदेश जारी कर दिया है बिहार सरकार के सिक्षा विवाग के अपर मुई के सचीव संजे कुमार ने पुरे राज के सभी जीलों के सिक्षा अधिकारियों को पत्र जारी किया है पत्र में क्या आदेश दिया गया है उसे हम हो बहु आपके सामने रख रहे हैं देखिए क्या लिखा है शिक्षा विभाग के अपर मुक्य सचीव ने ऐसी सुचनाय प्राप्त हो रही है कि अभी भी कतीपई लोगों द्वारा चोरी चुपे सराब का सेवन किया जा रहा है इ प्रमोशन में आरक्षन मामले में सुप्रीम कोड के फैसले का जीतन राम मांजी ने किया स्वागत प्रमोशन में आरक्षन मामले में सुप्रीम कोड के फैसले का हिंदुस्तानी आवाम मोर्चा ने स्वागत किया है जितन राम मांजी ने किया कि सरकारों की गलत नीतियों के कारण आजादी के करीब 75 साल बाद भी SCST को अगड़ी जातियों के सामान योगता के इस्तर पर न प्रमोशन जनजातियों को प्रोनते में आरक्षन देने के लिए कोई मांदन तय करने से सुकुरवार को इनकार कर दिया पिछले 24 घंटे में मिले 1654 केस पटना में 221 संक्रमित बिहार में कुरोना की तीसरी लहर लगातार कमजोर परती नजर आ रही है बीते हपते भर से कुरोना के संक्रमन के आकड़ों में लगातार कमी आई है आज एक बार फिर से बिहार में संक्रमन की रपतार में कमी देखने को मिली पिछले 24 घंटे के दौरान बिहार में कुल 1654 नए संक्रमित पाये गया है बिहार में इसके साथ ही संक्रमन की कुल एक्टिव किसो की संक्या 8993 हो गई है बिहार में पोजिटिविटी रेट 1.09 प पर लगी मुहर तीन हपते के अंतराल के बाद हुई नितीज केबिनेट की महत्पुन बैठक बीते सुक्रवार को खत्म हो गई है नितीज केबिनेट ने कुल 18 एजेंडों पर मुहर लगाई है राज केबिनेट ने बिहार पुलीस के अंतरगत गटित स्पेसल ऑक्जिलरी भारत सरकार के निर्देश के मुताबिक गारियों के स्क्रैपिंग सुईधा का लाब लेने वाले लोगों को छोटे कॉलाप्स भी दिया जाएगा परिवहन वाहनों को स्क्रैप कराये जाने पर 15 फिजदी की चूट मोटर वाहन कर में दिया जाएगा जबकि 11 परिवहन वा 52,000 रुपईये की सुकृति प्रदान की गई है बिहार में इस साल सबसे लंबी अवधिक की रही ठंड क्लाइमेट चेंज का मौसम पर दिख रहा है असर बिहार से जुड़े सर्वकालिन मौसम में आकडों के मुताबिक जनवरी सरवाधिक ठंडी जा रही है मौसम विज्यानी जनवरी 2022 की अब तक पड़ी ठंड को सबसे लंबी अवधिक की प्रभावसालिश सीत बता रहा है इस साल प्रदेश के विविन इलाकों में 18-20 दिन कोल्ड डे दर्ज किये गए या सामान से करीब 4 गुना अधिक है इसी तरह इस मकर सक्रांती के बाद तक लगातार सित लर बने रणा दूरलम मौसमिक घटनाकरम का माना जा रहा है कोरोना संक्रमन से मुक्त होकर CM नितीज कुमार काम पर वापस लोटे इस विभाग की कर रहे हैं समिक्षा मुख मंत्री नितीज कुमार काम पर लोट आये हैं कोरोना संक्रमित होने के कारण वो विभागिया कामों से दूर थे कुरोना संक्रमन से मुक्त होने के बाद एक बार फिर उन्होंने वापसी कर ली है स्यम नितीज कुमार गुरुवार को स्वास्त होने के बाद पहली बार समिक्षा बैठक करने पहुचे थे बीते गुरुवार को मुख्यमंत्री आवास इस्थित अपने कारियाले में सियम नितीज कुमार पथ निर्मान विभाग की समिक्षा कर रहे थे इस मौके पर उनके साथ बिहार के मुख्य सचीव आमिर सुभानी और अनधिकारी मौजूद थे मुख्यमंत्री की इस समिक्षा बैठक में पथ निर्मान विभाग के मंत्री नितीन नविन और अनधिकारी वीडियो कॉन्फरेंसिंग के मैद्धम से जुड़े हुए थे इंटर परिक्षा के एडमिट कार्ड में गड़बड़ी होने या गुम होने पर भी एक्जाम की अनुमति जाने सर्थ बिहार बोड एक फरवरी से इंटर की परिक्षा का आयोजन करने जा रहा है इंटरमेडियेट की वारिसिक परिक्षा 14 फरवरी तक चलने वाली है इस परिक्षा के लिए बोड ने सभी तैयारियां पूरी कर ली है कुरोना काल और ठंड के बीच आयोजन की जा रही इस परिक्षा में बोड ने एक तरफा जिनके प्रवेश पत्र में फोटो की त्रूटी हो गई है उन्हें परिक्षा में बैटने की अनुमती दी गई है जिन स्टुडेंस के एडमिट कार्ड में फोटो में अगर गडबडी हो या किसी अन्य तरह की तस्विर छपी हो तो छात्रों को परचान पत्र के साथ परिक्षा केंदर पर पहुंचना होगा छात्र, आधार कार्ड, बैन कार्ड, वोटर आईडी, पासपोर्ट, ड्राइविंग लैसेंस अथवा फोटो युक्त, बैंक का पासबुक लेकर परिक्षा केंदर पर आएं इसके साथ ही पहचान पत्र की छाया प्रती, राजपत्रित, अधिकारी से सत्यापित कराकर परिक्षा केंदर पर जमा करना होगा भोजपूरी फिल्म अभिनेत्री, रानी चटर जी ने लिख कॉंग्रेस की सदस्ता प्रियंका गांधी के साथ अपनी फोटो सोसल मीडिया पर सेयर किया भोजपूरी फिल्म इंडस्ट्री की क्वीन, राजनिती में कदम रखने का फैसला लिया है रानी चटर जी कॉंग्रेस पार्टी में सामिल हो गई है, इस बात की जानकारी रानी चटर जी ने कुद सोसल मीडिया पर दी है, जिसके बाद से लगातार उन्हें फैंस बताईया दे रहे हैं भुजपूरी फिल्म की एक्ट्रिस रानी चटर जी ने इंस्टाग्राम पर एक तस्वीर भी सेयर की है, इस तस्वीर में प्रियंका गांधी के साथ नजर आ रही है, रानी चटर जी लिखती है कि लड़की हूँ, लड़ सकती हूँ, ये वही नारा है जिसके सहारे प्रिय पर हमला बोल रही है, इस तस्वीर के साथ कैप्सन में रानी चटर जी ने प्रियंका गांधी को धन्यवाद रिखा है, रानी लिखती है कि एक और लड़की लड़ने के लिए तयार है, प्रियंका जी के अभ्यान लड़की हूँ, लड़ सकती हूँ के साथ जुड़कर मैं उन्होंने कॉंग्रेस पार्टी जोयन कर ली है, तब से लगातार उनके फैंस की तरब से बधाई संदेश मिल रहे हैं। इस मामले में परिवहन विभाग ने बिहार के सभी जीलो के जीला परिवहन अधिकारी को लेटर लिखकर सौप्ट्रवेर में आवस्यक विवस्ता कराने का निर्देश दिया है। से नहीं सिखने की वज़ा से हाधसे होने की बात कही थी। इस थाई लाइस के लिए 2300 रुपईये का चालान काटना पड़ता है। अलग से स्लोट बुक करने का 50 रुपईये देने पड़ते हैं। अब इससे हजारो अवेदकों का लाइसेंस फर्स सकता है। अज के सुर्क्यों में बस इतना ही। बिहार से जुड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और साथे साथ वीडियो अगर पसंद आए। लाइक, कमेट, सेयर करना ना भूले।